सो हाय एवरीवन, हम लोगों ने नेक्स्ट क्लास में बात किया था यहाँ तक, ठीक है। अभी हम लोग देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर, ये आपका एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम लोग देख रहे हैं ताकि हम लोग आगे के और अच्छे कॉन्सेप्ट्स को समझ सकें। तो प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने देखा था कि वेलोसिटी ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव और वेलोसिटी ऑफ ट्रांसवर्स वेव क्या होता है। अब जैसे देखो इस तरह का क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए मैंने एक्स्ट्रा में इस क्वेश्चन को लिखा था। देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, estimate the speed of sound air at a standard temperature. मतलब आप निकालिए स्पीड ऑफ साउंड को कहाँ पे, स्टैंडर्ड टेम्परेचर में, and pressure, the mass of one mole of air. मतलब बोल रहा है कि एक मोल ऑफ एयर का मास जो दिया हुआ है इतना दिया हुआ है, ठीक है। और आपको उसका स्पीड निकालना है। किसका स्पीड निकालना है, स्पीड ऑफ साउंड का आपको निकालना है। कहाँ पे, एयर में निकालना है। लेकिन टेम्परेचर कैसा रहना चाहिए, स्टैंडर्ड टेम्परेचर रहना चाहिए और स्टैंडर्ड प्रेशर रहना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ को देख के हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन ये था। अब जैसे हम लोग को यहाँ पे अगर इसका हम लोग सॉल्यूशन देखें तो सॉल्यूशन में आप लोग यहाँ देख रहे होंगे कि अगर हम देखें कि एक मोल ऑफ एनी गैस, कोई भी मोल अगर हम लोग लेते हैं तो उसके अंदर स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पे, एस टी पी पे आपका 22.4 लीटर होता है, ठीक है। एक मोल कोई भी गैस ले लो उसमें आपका कितना होता है, 22.4 लीटर होता है। कब, स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पे। आ जाएगा क्वेश्चन कि एट एस टी पी किसी भी वन मोल ऑफ गैस में कितना लीटर पाया जाता है, तो एक मोल ऑफ गैस में 22.4 लीटर पाया जाता है, ठीक है। अब मेरे को पहले डेंसिटी निकालना होगा तब तो वेलोसिटी निकालेंगे ना, क्योंकि नेक्स्ट क्लास में मैंने आपको वेलोसिटी का फार्मूला बताया था, है ना, वेलोसिटी ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव का फार्मूला बताया था। अब जो साउंड चल रहा है वो बेसिकली कौन से वेव में चलेगा, अगर आप खुद से सोचे तो वो आपका बेसिकली लॉन्गिट्यूडनल वेव में ही चलेगा। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव में चलेगा तो हम लोग को वहाँ पे निकालना पड़ेगा उसका डेंसिटी। तो डेंसिटी निकालने के लिए क्या है, mass of one mole of air. जैसे कि आपको मैं थोड़ा सा रिकॉल करा दूँ, देख लो, वेलोसिटी ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव जिसमें आपका रिफ्रैक्शन एंड कंप्रेशन होता है, जो साउंड वाला सिस्टम के लिए होता है। तो उसका वेलोसिटी निकालने के लिए मैंने आपको बताया था ना, इलास्टिक कोफिशिएंट बाय डेंसिटी। तो डेंसिटी निकालना ज़रूरी है। और इलास्टिक कोफिशिएंट माने बल्क वाला, जो कि प्रीवियस क्लास में मैंने बहुत अच्छे से समझाया था कि बल्क मॉडुलस जो होता है वो प्रेशर के बराबर भी हो जाता है, ठीक है। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो देख लेना। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, अगर हमको डेंसिटी निकालना है तो हम क्या करेंगे, mass of one mole of air by the volume of one mole of air at S T P. तो मास ऑफ वन मोल हमको क्वेश्चन में गिवन दे रखा था twenty nine point zero into ten to power three K G, और हमको वॉल्यूम यहाँ से मिल गया, क्योंकि हम सबको पता है एक मोल ऑफ एनी गैस में वॉल्यूम कितना होता है 22.4। तो 22.4 into ten to power three metre cube में लाने के लिए, लीटर से मीटर क्यूब में लाने के लिए टेन टू द पावर थ्री से हमने मल्टीप्लाई करा। जब इसको हम लोग डिवाइड वगैरह करते हैं तो हमारे सामने डेंसिटी निकल के आता है one point two nine into ten to the sorry one point two nine K G metre per cube, ठीक है। ये आपका क्या आ गया, डेंसिटी आ गया।
ओके, अब हमको क्या करना है, इसके ऊपर जो फार्मूला लगाएंगे हम लोग V is equal to root under, ये जो ऊपर में लग रहा है वो बेसिकली बल्क कोफिशिएंट लग रहा है और नीचे में आपका डेंसिटी लग रहा है। तो हमारा जो बल्क कोफिशिएंट होता है आपका, इसके लिए क्या बोलते हैं, एयर के लिए बेसिकली ये होता है one point zero one into ten to power five newton per metre square. और अगर हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो हमारा साउंड का जो स्पीड आता है वो कितना आता है, टू एट्टी मीटर पर सेकेंड। लेकिन हम सबको पता है कि साउंड का स्पीड इतना नहीं होता, साउंड का स्पीड कितना होता है, थ्री थर्टी वन, ठीक है, इतना होता है साउंड का स्पीड। तो यहाँ पे टू एट्टी क्यों आ रहा है, क्योंकि अगर हम न्यूटन के हिसाब से देखें तो न्यूटन के हिसाब से जो साउंड होता है ना उसको आइसोथर्मल प्रोसेस कहा जाता था, ठीक है। लेकिन बाद में लैपलेस साहब आए, लैपलेस एक साइंटिस्ट है, वो आए और उन्होंने बताया कि नहीं, जो साउंड है वो आइसोथर्मल प्रोसेस नहीं, वो एडियाबैटिक प्रोसेस है, ठीक है। एडियाबैटिक प्रोसेस होने के वजह से ये टू एट्टी नहीं होगा, इसका वैल्यू ये आएगा। कैसे देखो, प्रेशर ऑफ एयर जनरली जो होता है, मतलब यहाँ पे जो टू एट्टी आ रहा है ये टू एट्टी नहीं होना चाहिए। अब जैसे क्वेश्चन आ जाता है, क्वेश्चन क्या आ जाता है कि अगर मान लो एयर में है और जीरो डिग्री सेल्सियस पे हम अगर साउंड का स्पीड देख रहे हैं तो कितना होता है, थ्री थर्टी वन। अगर ट्वेंटी डिग्री पे देख रहे हैं तो थ्री फोर्टी थ्री। वाटर में साउंड का स्पीड देख रहे हैं जीरो डिग्री पे तो इतना होता है और ट्वेंटी डिग्री पे इतना होता है। बेसिकली उसको सोनिक वेव बोलते हैं हम लोग। और सी वाटर में देखें तो इतना होता है। तो इसको आप याद रख सकते हैं, अगर एक मार्क्स में क्वेश्चन अगर आ गया तो आप बता सकते हैं, ठीक है, कि साउंड का स्पीड एयर में कितना डिग्री पे क्या क्या होता है। ओके, तो लैपलेस के हिसाब से क्या होना चाहिए फार्मूला, तो देखो लैपलेस के हिसाब से देखो अकॉर्डिंग टू न्यूटन साउंड जो था वो कैसा था, आइसोथर्मल प्रोसेस होता है जिसमें टेम्परेचर क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। लेकिन अकॉर्डिंग टू लैपलेस साउंड जो होता है वो एक एडियाबैटिक प्रोसेस होता है। देखो न्यूटन ने भी सही सोचा था, न्यूटन ने क्या सोचा था कि जो हमारे आसपास का एयर है उसमें टेम्परेचर का ही जो होता है बदलाव होता है, ठीक है। तो टेम्परेचर का बदलाव होता है तो उन्होंने क्या कर दिया था कि टेम्परेचर को कांस्टेंट मान लिया था कि चलो टेम्परेचर को कांस्टेंट मान लेते हैं और डेरिवेशन करते हैं, ठीक है। लेकिन तुम खुद से सोचो, अगर आपके आसपास का जो भी एयर का सराउंडिंग है उसमें टेम्परेचर क्या हो रहा है, चेंज होते रहता है, है ना। तो वहाँ पे हम टेम्परेचर को कांस्टेंट नहीं कर सकते हैं, वहाँ पे हम हीट भले कांस्टेंट कर सकते हैं कि हाँ भैया हीट कांस्टेंट है, लेकिन टेम्परेचर में भी चेंज होते रहेगा, ठीक है। जैसे मान लो अब एयर है तो कहीं पे फैक्ट्री है तो वहाँ का आसपास का टेम्परेचर अलग होगा, ठीक है, और कहीं पे मान लो पेड़ पौधा ज़्यादा है तो वहाँ का टेम्परेचर अलग होगा। अब हम कहीं से साउंड भेज रहे हैं तो साउंड भेज रहे हैं तो टेम्परेचर तो चेंज हो रहा है ना सराउंडिंग की वजह से, तो उसमें हमारा जो साउंड है उसका वेव भी डिस्ट्रक्ट होगा कहीं ना कहीं। तो इसीलिए लैपलेस ने बोला कि देखो हीट कांस्टेंट होगा लेकिन टेम्परेचर में भी चेंज, कैसे क्यों चेंज होता है, ड्यू टू द सराउंडिंग। तो उसके लिए उन्होंने एक नया फार्मूला लाया जो कि क्या था, वही फार्मूला है V is equal to root under आपका ये वाला जो नीचे वाला चीज़ है ये आपका डेंसिटी हो जाता है और यहाँ पे प्रेशर है और यहाँ जो वाई लगा हुआ है ये आपका क्या है, बेसिकली यंग मॉडुलस जो होता है वो है। तो यंग मॉडुलस ऑफ एयर कितना होता है, 1.4 होता है। बस इसको आपको याद रखना है कि ये यंग मॉडुलस जो होता है एयर का वो कितना होता है, 1.4। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली वैल्यू रख सकते हैं और बाकी जो एज इट इज़ आप इधर न्यूटन वाले में काम कर रहे थे, ऊपर में बल्क लगाते थे, नीचे डेंसिटी लगाते थे, वही सेम चीज़ यहाँ भी लगाना है। बस अगर लैपलेस के हिसाब से निकाल रहे हैं तो यहाँ पे आपको यंग मॉडुलस का फार्मूला 1.4 लगा लेना है, ठीक है। अब देखो इसी पे d2d में नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया था 104 नंबर में कि the phenomenon of sound propagation in air. तो न्यूटन के हिसाब से होना चाहिए था आइसोथर्मल, और आइसोथर्मल में क्या होता है, टेम्परेचर, टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, लेकिन ये तो गलत है ना, टेम्परेचर कांस्टेंट लेके चलेंगे तो काम नहीं होगा। और एडियाबैटिक में क्या होता है, हीट कांस्टेंट होता है, ठीक है, तो हीट कांस्टेंट हो सकता है लेकिन टेम्परेचर कांस्टेंट नहीं रहेगा। तो इस हिसाब से लैपलेस के हिसाब से एडियाबैटिक होना चाहिए और आंसर भी आपका एडियाबैटिक ही होगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 105। देखिए क्वेश्चन नंबर 105 में क्या कह रहा है, at resonance the amplitude of vibrating body placed in vacuum, और वो क्या होगा, इन्फानाइट होगा, मैक्सिमम होगा, मिनिमम होगा, जीरो होगा, ठीक है। क्या कह रहा है, एट रेजोनेंस, रेजोनेंस के समय में जो एम्पलीट्यूड होता है कोई भी वाइब्रेटिंग बॉडी का, जैसे मान लो एक बॉडी है जो ऐसे वाइब्रेट कर रहा है, ठीक है, तो इसमें एक कंडीशन बनता है जिसको हम लोग बोलते हैं रेजोनेंस। तो रेजोनेंस के टाइम पे बोल रहा है कि जो ये एम्पलीट्यूड जो होगा वो एम्पलीट्यूड क्या होगा, अगर वैक्यूम में रखे हैं तो एम्पलीट्यूड क्या होगा, इन्फानाइट होगा, मैक्सिमम होगा, मिनिमम होगा, जीरो होगा, क्या होगा, तो वो चीज़ को अभी हम लोग को देखना है। तो देखिए ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ये कॉन्सेप्ट आपका बेसिकली ऑसिलेशन से उठ के आया है, जिसमें आप लोग को पूछा जाएगा कि फ्री ऑसिलेशन और फोर्स ऑसिलेशन क्या होता है। तो अभी हम लोग इसको देखते हैं कि फ्री ऑसिलेशन और फोर्स ऑसिलेशन क्या होता है। देखिए अगर हम बात करें तो फ्री ऑसिलेशन जो होता है ना, उसको बेसिकली हम लोग वाइब्रेशन कहते हैं। ध्यान से समझना, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। देखो क्या कह रहा है, when an object is made to oscillate freely, जब कोई ऑब्जेक्ट केवल ऑसिलेट करने के लिए, मतलब ईजिली वो खुद से ऑसिलेट कर लेता है, when an object is made to oscillate freely on its own, मतलब वो खुद से ऑसिलेट कर लेता है, then such oscillation are called free oscillation. उस तरह के ऑसिलेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, फ्री ऑसिलेशन बोलते हैं। मतलब कि मोटा मोटी ऐसा समझा जाए कि एक ऐसा ऑसिलेशन है जिसमें हम लोग कोई बाहर से फोर्स नहीं लगाते हैं, यह खुद ब खुद ऑसिलेशन करता है। इस तरह के ऑसिलेशन को हम लोग फ्री ऑसिलेशन कहते हैं। और वाइब्रेशन, जैसे कि आप लोग देखे होंगे कि अगर कहीं पे साउंड सिस्टम बज रहा है तो उसके बाद आपके जो आसपास का जो भी मटेरियल होता है उसमें आपको वाइब्रेशन देखने को मिलता है, ठीक है। तो वो वाइब्रेशन वो मटेरियल बेसिकली खुद से करने लगता है, क्योंकि उसके सामने एक वेव चल रहा है, उसके मीडियम में एक वेव उसको डिस्टर्ब कर रहा है, तो वो खुद से करने लगता है, उसमें कोई एक्सटर्नल फोर्स हम लोग अप्लाई नहीं करते। तो उस तरह के ऑसिलेशंस को हम लोग फ्री ऑसिलेशन, जैसे कि आप लोग देखे होंगे कि एक परफेक्ट, परफेक्टली जो पेंडुलम होता है, परफेक्ट पेंडुलम में भी वो चीज़ देखने को मिलता है कि उसके अंदर फ्री ऑसिलेशन होता है, ठीक है।
अच्छा आगे देखें तो every body have its own natural frequency. मैंने अभी जस्ट बताया ना कि हर बॉडी के पास अपना खुद का एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी होता है वाइब्रेशन का, जैसे कि मशीन, बिल्डिंग, फिर आपका डैम हो गया, ब्रिज हो गया, इन सब के पास अपना एक खुद का, अ, मतलब फ्रीक्वेंसी होता है, जिसके वजह से ये लोग आपस में ही मतलब इनके जो पार्टिकल्स है आपस में ही फ्री ऑसिलेशन कर रहे होते हैं, ठीक है। They slightly disturb from its mean position and also call the free vibration. और ये ज़्यादा ऐसा मतलब वाइब्रेशन होता है ना कि आपको पता भी नहीं चलेगा, लेकिन जैसे आप डॉग वगैरह को देखेंगे तो डॉग लोग को बेसिकली पहले से पता रहता है, जैसे मान लो सुनामी वगैरह आने वाला है या अर्थक्वेक वगैरह आने वाला है, तो डॉग या फिर जो ज़मीन से रिलेटेड जो जानवर होते हैं, जो ज़मीन में सोते हैं, उनको ये वाइब्रेशंस समझ में आता है। क्यों समझ में आता है? क्योंकि हर मटेरियल के पास अपना एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी होता है, जिसके वजह से नेचुरल फ्रीक्वेंसी की वजह से हर मटेरियल वाइब्रेशन करता है, ठीक है। तो वो वाइब्रेशन बेसिकली जो जानवर लोग होता है उन लोगों को में, में भी समझ में आता है। इसी वजह से अर्थक्वेक से पहले ही, अ, जो डॉग वगैरह होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डरे हुए रहते हैं, ठीक है। तो फ्री ऑसिलेशन समझ में आया। अब आते हैं डैम्प्ड ऑसिलेशन पे। डैम्प्ड ऑसिलेशन क्या होता है? If the amplitude of oscillation continuously decreasing with the time then the oscillation are called damped oscillation. Damped oscillation क्या होता है कि जैसे मान लो आपने इसमें कोई फोर्स लगाया और फोर्स लगा के आप इसको ऐसे, अ, पेंडुलम को ऐसे फ्लक्चुएट करा रहे हैं, ठीक है, और थोड़ी देर के बाद ये एयर के रेसिस्टेंस के बाद ये क्या हो गया, रुक गया। तो उस तरह के ऑसिलेशन को हम लोग कौन सा ऑसिलेशन बोलेंगे, डैम्प्ड ऑसिलेशन बोलेंगे। कि आपने इसमें फोर्स दिया, ऑसिलेशन हो रहा था, कुछ टाइम के बाद ये रुक जाता है due to the, uh, air resistance, या फिर बोल सकते हैं कि इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ खराब होगा, या ये जो आपका बॉब है इसमें मतलब ये जो ये रस्सी है इसमें जो टेंशन लग रहा है इस टेंशन के वजह से रुक गया, या फिर यहाँ पे एयर का रेसिस्टेंस है उसके वजह से रुक गया। मैंने बहुत सारा रीजन है जिसकी वजह से रुक सकता है। तो उस तरह के ऑसिलेशन को हम लोग कौन सा ऑसिलेशन कहते हैं, डैम्प्ड ऑसिलेशन कहते हैं। अब आते हैं हम लोग फोर्स ऑसिलेशन पे। देखो फोर्स ऑसिलेशन एक ऐसा ऑसिलेशन होता है जिसमें हम लोग एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करते हैं। जैसे देखिएगा, the vibration takes place under the influence of external vibrating force, माने एक्सटर्नल वाइब्रेटिंग बोलो या फिर एक्सटर्नल पीरियोडिक बोलो, ठीक है। तो आपने बाहर से उसमें कोई फोर्स लगाया जिसके वजह से वो चीज़ आपका ऑसिलेट कर रहा, उस तरह के ऑसिलेशन को हम लोग फोर्स ऑसिलेशन कहते हैं। तो अभी तक हम लोगों ने कितने ऑसिलेशन को पढ़ा, तीन। एक होता है फ्री ऑसिलेशन जो नेचुरली हर बॉडी के अंदर होता है, जो थोड़ा बहुत अपने मीन पोजीशन से डिस्टर्ब करके वाइब्रेशन कर रहा होता है। दूसरा होता है डैम्प्ड। डैम्प्ड ऑसिलेशन में क्या होता है कि जो भी चीज़ ऑसिलेशन कर रहा है वो किसी न किसी रेसिस्टेंस के वजह से रुक जाता है, जैसे एयर के रेसिस्टेंस के वजह से या टेंशन के रेसिस्टेंस के वजह से रुक जाता है। और फोर्स ऑसिलेशन क्या होता है, जिसमें हम लोग अलग से एक एक्सटर्नल वाइब्रेटिंग फोर्स देते हैं जिससे कोई भी पार्टिकल हमारा ऑसिलेशन करता है, उस तरह के ऑसिलेशन को हम लोग बोलते हैं फोर्स ऑसिलेशन। जैसे ये वाला आप देख रहे होंगे, इसमें अगर हम इस एक पार्ट को ऐसे फोर्स दें तो ये दूसरा पार्ट भी ऐसे ऐसे हिलते रहता है, ठीक है ना।
ये आप लोगों ने देखा होगा, म्यूजियम वगैरह में जाओगे तो आपको ये चीज़ देखने को मिलेगा, ठीक है, यू शेप ट्यूब। अच्छा आगे देखते हैं, थोड़ा सा हम लोग देखते हैं डिफरेंस, क्योंकि अभी तक आपको मैं बेसिक बता रहा था, क्योंकि आपको मेन चीज़ समझना है रेजोनेंस को कि यार रेजोनेंस क्या है। तो देखो जब फोर्स वाइब्रेशन होता है, फोर्स वाइब्रेशन अलग चीज़ है, रेजोनेंस अलग चीज़ है, पहले दिमाग में सेट करेंगे। तो फोर्स वाइब्रेशन को हम समझते हैं, are produce by the external periodic force of any frequency. Force vibration में क्या होता है कि इसमें हम लोग एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स देते हैं कोई भी फ्रीक्वेंसी का, जबकि यहाँ पे क्या होता है external periodic force to the natural frequency. मतलब यहाँ पे हम लोग external frequency, external periodic force देते तो हैं लेकिन नेचुरल फ्रीक्वेंसी में देते हैं, जबकि यहाँ पे कोई भी फ्रीक्वेंसी में हम दे सकते हैं। देखो frequency of vibration in different form, natural frequency of a body, और जबकि यहाँ पे फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन जो होगा nearly equal to the natural frequency होगा। मतलब ये जो रेजोनेंस है ना, रेजोनेंस में कुछ नहीं होता है। रेजोनेंस में सिंपल भाषा में इतना समझो कि जैसे हम फोर्स ऑसिलेशन करा रहे हैं तो फोर्स ऑसिलेशन में हम अपने हिसाब से कोई भी एक फ्रीक्वेंसी दिए हैं। फ्रीक्वेंसी मतलब समझ रहे हो ना कि कितने टाइम में ये ऐसे कर रहा है, ठीक है, वन अपॉन टाइम पीरियड जो होता है वही होता है फ्रीक्वेंसी। तो जो रेजोनेंस होता है, रेजोनेंस बेसिकली क्या होता है कि जैसे इस पार्टिकल का अपना खुद का एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगा ना, जिस नेचुरल फ्रीक्वेंसी से अपना खुद का ये मीन एक्सट्रीम मीन एक्सट्रीम कर रहा होगा, जो इसका खुद का वाइब्रेशन होगा, फ्री वाइब्रेशन, ठीक है। तो जब हम एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई की है और वो एक्सटर्नल फोर्स इसके नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर आ जाए, मतलब इक्वल हो जाए, नेचुरल फ्रीक्वेंसी भी और जो हमारा एक्सटर्नल जो हमने फोर्स लगाया है वो भी, तो उस केस को हम लोग कौन सा केस बोलते हैं, रेजोनेंस बोलते हैं, ठीक है। और फोर्स ऑसिलेशन, मैंने फोर्स वाइब्रेशन क्या होता है, जिसमें आपने एक फोर्स लगाया और पार्टिकल आपका ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहा है और कुछ टाइम के बाद वो रुक गया, तो वो तो भाई फोर्स वाइब्रेशन है। लेकिन मान लो कि हम लोग कभी एक ऐसा फोर्स अप्लाई किए जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो गया, तो वो पार्टिकल क्या होगा, वैसे ही ऑसिलेट करते रहेगा, वो रुकेगा नहीं, ठीक है। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसमें जो एम्पलीट्यूड होता है वाइब्रेशन का बहुत ही स्मॉल होता है, क्योंकि फोर्स वाइब्रेशन है तो इसमें एम्पलीट्यूड बहुत ही छोटा बनेगा, लेकिन इसमें एम्पलीट्यूड वाइब्रेशन का बहुत ही बड़ा बनेगा, क्योंकि बहुत बड़ा बनेगा तभी वो नेचुरल फ्रिक्वेंसी को एक्वायर कर पाएगा, ठीक है। तो रेजोनेंस क्या होता है, जब एम्पलीट्यूड क्या हो, बड़ा हो, और यहाँ पे एम्पलीट्यूड क्या होता है, छोटा होता है। Vibration stop in short time as external force is remove, जैसे ही इसमें एक्सटर्नल फोर्स रिमूव होगा वाइब्रेशन स्टॉप हो जाएगा। अब जबकि यहाँ पे जो एक्सटर्नल फोर्स है वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो गया है, तो इसका वाइब्रेशन कंटिन्यू रहेगा बहुत ही लॉन्ग टाइम तक, क्योंकि आप सबको पता है यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो भी आपने फोर्स अप्लाई किया वो उस बॉडी का नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो गया है, तो ये चीज़ बहुत ही लॉन्ग टाइम तक चलेगा। इसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, रेजोनेंस बोलते हैं, ठीक है।
अब ध्यान दीजिएगा, the amplitude of resonance of vibrating body in a vacuum is maximum और इन्फिनाइट, क्योंकि आपसे क्वेश्चन में यही पूछा था कि अगर कोई बॉडी है जो रेजोनेंस कर रहा है तो उसका एम्पलीट्यूड क्या होगा, ठीक है। एम्पलीट्यूड माने वैक्यूम माने एयर में, मतलब सॉरी वैक्यूम माने जब एयर ना रहे, ठीक है। तो amplitude of resonance of vibrating body in vacuum, vacuum माने जब एयर नहीं रहे, क्योंकि तुम खुद से सोचो अगर एयर रहेगा तो उसके रेसिस्टेंस की वजह से तो ये चीज़ रुक जाएगा, तो ये लॉन्ग टाइम तक तो चलेगा नहीं, तो वो मैक्सिमम होता है और इन्फानाइट होता है। देखो मैक्सिमम कब होता है, जब थोड़ा बहुत डैम्पिंग दिखे। डैम्पिंग क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया ना, जब एयर के रेसिस्टेंस की वजह से चीज़ें रुक जाती हैं तो उसको हम लोग डैम्पिंग बोलते हैं। तो जब थोड़ा बहुत डैम्पिंग रहे तो वो मैक्सिमम होता है, और जब जीरो डैम्पिंग रहे तो वो इन्फानाइट होता है, ठीक है। तो जब क्वेश्चन में जीरो डैम्पिंग का जिक्र नहीं किया जाए तो इन्फानाइट वाला ऑप्शन कभी भी टिक नहीं करोगे। जैसे ही क्वेश्चन में अगर जिक्र कर दिया कि वहाँ पे स्मॉल अमाउंट में, मतलब नॉर्मली अगर दे दिया क्वेश्चन कि, अ, वैक्यूम में क्या होगा, तो सिंपली आप लोग को मैक्सिमम कर देना है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा बहुत डैम्पिंग देखने को मिलेगा। लेकिन अगर जीरो डैम्पिंग लिख दिया तो वहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, इन्फानाइट हो जाएगा, ठीक है। अब इस चीज़ को लेके मेरे को बहुत ज़्यादा मतलब डाउट हुआ था और मैंने आंसर देखा तो आंसर में डायरेक्टली लिख दिया था इन्फानाइट, ठीक है। लेकिन अगर थोड़ा सा कंसेप्चुअली सोचा जाए तो मैक्सिमम भी हो सकता है, इन्फानाइट भी हो सकता है, ठीक है। मैक्सिमम कब होगा, जब स्मॉल अमाउंट में डैम्पिंग दिखेगा, और जब जीरो डैम्पिंग रहेगा तो इन्फानाइट होगा। तो बुक आपके जो आंसर है, आंसर में ये सोचा गया है कि वैक्यूम है तो एयर है नहीं, एयर है नहीं तो कोई भी डैम्पिंग होगा नहीं, इसी वजह से आपका आंसर इन्फानाइट पे टिक कर दिया गया है, ठीक है। तो होप कि आपको force vibration, free vibration, damped oscillation, resonance clear हुआ होगा, ठीक है। अब आगे देखते हैं, आगे है क्वेश्चन नंबर 106। 106 एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इसमें क्या कह रहा है कि the distance between a node and the succeeding antinode, distance between node and succeeding antinode in a stationary wave of a wavelength lambda is क्या, क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या, क्या चीज़ का कॉन्सेप्ट पूछा जा रहा है, स्टेशनरी वेव या फिर स्टैंडिंग वेव का कॉन्सेप्ट पूछा जा रहा है। आपने अगर मेरा वेव, वेव वाला चैप्टर वाला वीडियो देखा है तो उस चैप्टर को देख, उस वीडियो को देखने के बाद ये आंसर आप इजीली कर लोगे, ठीक है। इतना बताने की मेरे को ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बताता हूँ। देखो स्टेशनरी वेव या स्टैंडिंग वेव किसको कहते हैं, जब दो और दो से ज़्यादा प्रोग्रेसिव वेव, प्रोग्रेसिव वेव अब क्या है, तो देखो प्रोग्रेसिव वेव उस तरह के वेव को बोलते हैं जो कंटिन्यूअसली आगे बढ़ते जाता है, उस तरह के वेव को प्रोग्रेसिव वेव बोलते हैं, वो प्रोग्रेस कर रहा है, ठीक है। तो जब दो या दो से ज़्यादा प्रोग्रेसिव वेव आपस में सुपर इम्पोज करे, सुपर इम्पोज माने आपस में मिल जाना, चाहे वो ऐसे मिलेगा, ठीक है, चाहे इसके ऊपर ही मिलेगा, माने आपस में सुपर इम्पोज कर जाए with same amplitude, same frequency, same wavelength, same velocity और travelling along in a same direction, ये सारा चीज़ के साथ अगर कोई दो या दो से ज़्यादा वेव चल रहा है, माने दो वेव है जिसका एम्पलीट्यूड भी सेम है, फ्रीक्वेंसी भी सेम है, वेवलेंथ भी सेम है, वेलोसिटी भी सेम है और वो ट्रेवल भी कर रहा है सेम डायरेक्शन में, उस तरह के वेव को जब हम सुपर इम्पोज करेंगे तो वहाँ पे एक नया वेव बनेगा जिसको बोलेंगे स्टैंडिंग वेव या स्टेशनरी वेव। स्टेशनरी मतलब क्या होता है? रुका हुआ। स्टैंडिंग मतलब क्या होता है? खड़ा। तो स्टैंडिंग वेव क्यों इसका नाम पड़ रहा है? क्योंकि देखो अगर एक वेव है ऐसे चल रहा है, ठीक है, अब इसी के सेम एम्पलीट्यूड का एक दूसरा wave, same amplitude same frequency का दूसरा वेव अगर इसके अपोजिट में ऐसे चल गया, ठीक है, तो अब जब इसके अपोजिट में ऐसे चल जाएगा तो ये वेव जिस हिसाब से ऐसे आगे बढ़ रहा था उसको दूसरा जो नीचे से चला ये इसको क्या कर देगा, रोक देगा। तो जब ये रोक देगा ना तो इस पॉइंट पे एंटी नोड्स एंड नोड्स का बनेगा। तो जैसे देखो ये ब्लैक वाला एक वेव है, ब्लू वाला एक दूसरा वेव है, और ये जो ब्लैक ब्लू है ये बेसिकली कौन से वेव है, प्रोग्रेसिव वेव है। जब ये दोनों मिल जा रहा है तब एक स्टैंडिंग वेव का क्रिएशन हो रहा है। तो यहाँ पे जो पॉइंट है इस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं नोड, और इस वाले पॉइंट को हम लोग बोलते हैं एंटी नोड। और एक वेव जो कंप्लीट होता है वो डिस्टेंस होता है लैम्डा। तो तुम खुद से सोचो कि अगर एक वेव यहाँ से यहाँ लैम्डा है तो ये नोड है और ये भी नोड है, तो नोड से नोड का बीच का दूरी क्या हो जाएगा, लैम्डा बाई टू। खुद से सोचो ये पूरा लैम्डा है तो ये वाला पार्ट लैम्डा बाई टू होगा, यहाँ से यहाँ तक लैम्डा बाई टू होगा। अब बोल रहा है कि एंटी नोड से एंटी नोड के बीच का, तो तुम खुद से सोचो कि एंटी नोड से एंटी नोड ये क्या हो जाएगा आपका, ये भी हो जाएगा लैम्डा बाई टू, क्योंकि यहाँ पे देखो इधर से देखें तो इस पूरे पूरा यहाँ पे पूरा कितना है, लैम्डा है। अब इसको तुम देख रहे हो कि यहाँ पे चार भाग में इसको बांट दिया गया है, पहला पार्ट ये, दूसरा पार्ट ये, तीसरा पार्ट ये और चौथा पार्ट ये, तो पूरा लैम्डा है। तो ये वाला पार्ट भी हो गया लैम्डा बाई फोर, ये वाला पार्ट भी लैम्डा बाई फोर, ये वाला पार्ट भी लैम्डा बाई फोर, ये वाला पार्ट भी लैम्डा बाई फोर। अब बोल रहा है एंटी नोड से एंटी नोड का बीच का दूरी, तो lambda by four plus lambda by four माने लैम्डा बाई टू, ठीक है। बोला नोड से नोड का बीच का दूरी, तो लैम्डा बाई टू, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा नोड क्या होता है, जहाँ पे रिजल्टेंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाए, जीरो हो जाए। मैंने देखो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जा रहा है, एंटी नोड में रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम रहता है, ठीक है। देखो मैंने यहाँ लिख दिया नोड से नोड का दूरी लैम्डा बाई टू, नोड से एंटी नोड का दूरी, देखो नोड से एंटी नोड का दूरी लैम्डा बाई फोर, ये नोड है, ये एंटी नोड है, इनके बीच का दूरी कितना हो जाएगा, लैम्डा बाई फोर हो जाएगा। और एंटी नोड से एंटी नोड का दूरी लैम्डा बाई टू। तो इस हिसाब से आपका कौन सा ऑप्शन होना चाहिए, क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में पूछ रहा है node and the succeeding anti node, माने नोड और एंटी नोड के बीच का दूरी क्या होगा, तो लैम्डा बाई फोर होगा, ठीक है।
क्लियर है? तो बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आया था, बहुत ईजिली आप बना सकते हैं। अच्छा, आप लोग यहाँ पे एक चीज़ को देखते चलिएगा, जो भी मैं यहाँ पे बता रहा हूँ वीडियो में, इसमें आप लोग एक चीज़ देखते चलिए कि कौन से चैप्टर से क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। जो चैप्टर से क्वेश्चन आ रहा है ना, उस चैप्टर को कोई भी हालत में छोड़ना नहीं है, कहीं से भी कैसे भी करके उस चैप्टर को पूरा डिटेल में पढ़ के जाना है, ठीक है। क्योंकि इतना जान जाओ, अगर वेब से क्वेश्चन तीन चार पाँच अगर वेब से क्वेश्चन आया है तो दो हज़ार तेईस में भी तीन चार पाँच वेब से क्वेश्चन आएँगे ही आएँगे, ठीक है। इसीलिए उस चैप्टर को पढ़ के जाना ही जाना है। आगे देखते हैं, <clears throat> आगे वाला जो क्वेश्चन है ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखेंगे यहाँ पे क्या है। एक हॉल है, a hall of a dimension fifteen metre, ten metre and five metre is found to have the reverberation time of 1.15. If the wall and floor have an absorption coefficient of 0.03, then the absorption coefficient of ceiling is, option आपका यहाँ पे दिया हुआ है। तो अब सबसे पहली बात की है सर कौन से कॉन्सेप्ट से है, तो बेसिकली ये वाला जो है ना, ये चैप्टर है आपका acoustics of buildings. Acoustics of building माना कि साउंड से रिलेटेड चैप्टर है। इस कौन, कौन सा कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन है वो मैं समझा रहा हूँ कि अगर मान लो एक हॉल है, ठीक है, अब ये हॉल है तो ये इस हॉल में माने सब हॉल बेसिकली क्यूबॉइड शेप का होता है, है ना। तो क्यूबॉइड शेप का मान लो एक हॉल है, उसमें सेलिंग होता है, फ्लोर होता है, वॉल होते हैं, तो बहुत सारा चीज़ है उसमें। तो बोल रहा है कि हॉल का डायमेंशन आपको दे दिया है fifteen metre, ten metre, five metre. अब उसमें रिवर्बरेशन टाइम भी दे दिया है वन पॉइंट वन फाइव, ठीक है। और if the wall and floor have absorption coefficient, माने वॉल का आपका दे दिया है एब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट और आपसे पूछ रहा है कि फ्लोर का एब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट क्या होगा। फ्लोर का भी दे दिया शायद, वॉल एंड फ्लोर का दे दिया, आपसे सीलिंग का पूछ रहा है, ठीक है। वॉल एंड फ्लोर का जीरो पॉइंट जीरो थ्री है, आपसे सीलिंग का पूछ रहा है। तो ध्यान से समझना, जैसे मान लो एक रूम है, ठीक है, तो ये रूम एक क्यूबॉइड शेप का है। अब इसमें कितने वॉल हो गए, एक वॉल, दूसरा वॉल, सामने वाला तीसरा, एक चौथा, चार वॉल हो गया। ये चारों वॉल का आपका एब्जॉर्ब, साउंड को एब्जॉर्ब करने का कैपेसिटी दिया हुआ है कितना, जीरो पॉइंट जीरो थ्री, ठीक है। और आपका फ्लोर, ये नीचे वाला पार्ट, इसको भी एब्जॉर्ब करने का कैपेसिटी कितना है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री। लेकिन सेलिंग वाला पार्ट, ऊपर, ऊपर में जो सेलिंग है, ये सेलिंग वाला पार्ट कितना एब्जॉर्ब करेगा, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। अब ये रिवर्बरेशन टाइम क्या होता है, तो रिवर्बरेशन टाइम की भाई मल्टीपल रिफ्लेक्शन के वजह से वो कितना रिफ्लेक्ट करेगा, उस टाइम को हम लोग रिवर्बरेशन ऑफ टाइम बोलते हैं। आगे देखते हैं, तो इस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन है कि भैया ऊपर वाला जो है वो कितना कोफिशिएंट उसका होगा, कितना ये से एब्जॉर्ब करेगा। तो पहले समझते हैं रिवर्बरेशन क्या होता है। तो the reverberation of sound is defined as the persistence of sound due to multiple reflection in hall Even after the source of sound is cut off. आप लोग देखते होंगे कि जब भी आप हॉल, हॉल वगैरह में बात करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि आप कोई चीज़ को बोल देते हैं, उसके बाद भी आपकी आवाज़ क्या होती है, गूंजते रहती है, ठीक है। और वो गूंजने का आवाज़, जो गूंजने का टाइम रहता है, मे बी कभी थर्टी सेकेंड होता है, कभी फिफ्टीन सेकेंड होता है, कभी वन मिनट फिफ्टीन सेकेंड होता है। तो वही ये बोला जा रहा है कि एक हॉल है, जैसा हॉल का डायमेंशन होता है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो वही बोला जा रहा है कि एक हॉल है, उस हॉल का रिवर्बरेशन टाइम इतना है। रिवर्बरेशन टाइम मतलब कि जैसे आपने कोई चीज़ बोला तो वो आवाज़ आपका इतने सेकंड तक या इतने मिनट तक ऐसे गूंजते रहेगा, ठीक है, वो चीज़ बोला जाता है। तो आगे देखते हैं रिवर्बरेशन टाइम का क्या है कहानी। The time for which sound persist in a hall even after the source is cut off. मतलब एकदम दिमाग में सेट कर लो कि एक ऐसा टाइम जिसमें आप सोर्स, माने जो साउंड का जो सोर्स है उसको कट ऑफ कर दे रहे हैं, फिर भी आवाज़ जो है वो परसिस्ट कर रहा है पूरे हॉल में, इस तरह के साउंड को हम लोग बोलते हैं रिवर्बरेशन टाइम, ठीक है। तो इसको, इसके रिलेशन को देने वाले थे सेबाइन, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू सेबाइन फार्मूला उन्होंने टाइम को निकाला था और टाइम को निकालने में उन्होंने एक फार्मूला लगाया था zero point one six four V by A. अब ये वी क्या है सर? तो वी है volume of hall in metre cube, metre cube ही होना चाहिए। और ए क्या है? ए का मतलब होता है total absorption of sound in hall, ठीक है। तो ए मतलब टोटल एब्जॉर्प्शन, कि आपने टोटली, टोटली इसमें चारों सरफेस में कितना एब्जॉर्प्शन हो रहा है। तो इसको हम लोग summation of A into S करते हैं। ए बेसिकली क्या है? कोफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन, और एस मतलब कि surface of area in metre cube, ठीक है। तो ये चीज़ आपका फार्मूला है यहाँ पे, ठीक है। इस फार्मूला को कोई बंदा ऐसे भी लिख सकता है, T is equal to zero point one six four V by summation of A S, ठीक है। इस तरीके से भी फार्मूला को लिख सकते हैं। ये आपका रिवर्बरेशन ऑफ टाइम का फार्मूला है। अब देखो ये क्वेश्चन टफ क्यों बन गया? क्वेश्चन टफ इसलिए बन गया क्योंकि आपको इसमें जो दिया है ना ये रिवर्बरेशन टाइम, तो इसमें बोल रहा है कि जो फ्लोर है, फ्लोर कितना एब्जॉर्ब करता वो दे दिया। फिर उसके बाद आपका, अ, जो आपका, अ, ये है क्या बोलते हैं वॉल है, वॉल कितना एब्जॉर्ब करता है वो भी दे दिया। बस आपका क्या नहीं दिया है, सेलिंग का नहीं दिया है। तो हमको ये सेलिंग वाला पार्ट को निकालना है, ठीक है। तो फ्लोर वाला तो दिया हुआ है, वॉल वाला भी दिया हुआ है, लेकिन हमको क्या निकालना है, सेलिंग वाला पार्ट निकालना है। इस वजह से ही क्वेश्चन थोड़ा टफ है। अगर आपको ये तीनों का दे दिया होता तो आप सिंपली वॉल्यूम का फार्मूला एडजस्ट करते, ये तीनों को समेशन करते, डिवाइड करते, आपको रिवर्बरेशन टाइम मिल जाता। तो बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं बनता। लेकिन आपने सेलिंग को यहाँ पे नहीं दिया है, इसके वजह से क्वेश्चन टफ है। तो एग्जाम में मे भी आपका सेलिंग छोड़ के वॉल पे क्वेश्चन आ जाए, फ्लोर पे क्वेश्चन आ जाए, तो किसी भी पॉइंट पे क्वेश्चन आ सकता है।
इसीलिए इस फॉर्मूले को एकदम बहुत अच्छे से समझना, ठीक है। एकॉस्टिक्स का पार्ट है ये। तो देखो अब हम लोग सॉल्यूशन करते हैं और सॉल्यूशन में आपका कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर होगा। देखिए गिवन हमको क्वेश्चन में दिया था वॉल्यूम, तो हमने वॉल्यूम यहाँ लिख लिया, वॉल्यूम हमारे पास इतना आ गया। रिवर्बरेशन टाइम हमको दे रखा है 1.15। ये आपका वॉल्यूम में लेंथ ये होता है, ब्रेथ ये होता है, हाइट ये होता है। अब देखो absorption coefficient of wall and floor माने ए वन और ए टू, आपका वॉल और फ्लोर का दे दिया गया है कितना, 0.03। और हम सबको पता है, वी नो डैट हमारा जो फार्मूला है क्या है, 0.164 V by summation of A into S. A यहाँ पे क्या है, एब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट, एस यहाँ पे क्या है, सरफेस एरिया, वी यहाँ पे क्या है, वॉल्यूम। तो अगर हम देखें तो ए वन एस वन, अगर हम इसका समेशन कर रहे हैं तो ए वन एस वन माने, ए वन एस वन माने एब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट ऑफ वॉल, और ये एस वन माने surface area of wall for wall के लिए, A two S two for floor के लिए, और A three S three for ceiling के लिए। हमको क्या निकालना है, यही ए थ्री एस थ्री, ठीक है। एस थ्री तो अपने को पता है क्योंकि सरफेस एरिया सेलिंग का पूछ रहा है तो वो तो पता है, लेकिन हमको केवल क्या निकालना है, ए थ्री निकालना है। तो अगर हम एस वन निकालें तो एस वन का मतलब क्या होता है, वॉल के लिए, ठीक है। तो वॉल के लिए अगर हम यहाँ पे निकालें तो हमारा यहाँ पे फार्मूला क्या हो जाएगा, अगर तुम खुद से सोचो तो आपके पास जो वॉल है, अगर ध्यान से देखें तो हमारे पास ये एक वॉल है और उधर पीछे इसके जैसा ही जस्ट इसी के जैसा एक वॉल होगा, फिफ्टीन इंटू फाइव पहला वॉल, इसके पीछे एक और वॉल होगा, तो हम बोल सकते हैं कि दो ठो है मेरा फिफ्टीन इंटू फाइव वाला, और यहाँ देखो टेन इंटू फाइव इधर वाला और इसके इधर वाला भी वही, तो इसीलिए हमने यहाँ कर दिया two into fifteen into five plus ten into five, ten into five इधर वाला वॉल के लिए, फिफ्टीन इंटू फाइव सामने वाले के लिए, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारा जो एस वन आया, माने पूरा वॉल के लिए जो एरिया आया वो कितना आया, 250 मीटर स्क्वायर, ठीक है। इसी तरह से एस टू जो आएगा, एस टू बेसिकली किसके लिए है, फ्लोर के लिए, तो फ्लोर का एरिया क्या हो जाएगा, फिफ्टीन इंटू टेन, तो यहाँ पे फ्लोर के लिए ये आ गया। और सेलिंग के लिए क्या हो जाएगा, वही फिफ्टीन इंटू टेन, क्योंकि सेलिंग में भी ऊपर में भी तो वही चीज़ है, तो एरिया उसका भी वही। तो हम लोगों ने तीनों का एरिया निकाल लिया। अब हम लोग समेशन करते हैं। तो हम लोगों को क्वेश्चन में दिया हुआ है कि भैया वॉल का तो आपको दे दिए हम, फ्लोर का भी आपको दे दिए, सेलिंग का आपको नहीं दिए। तो वॉल का हम वैल्यू रख दिए, मल्टीप्लाई कर दिए उसके एरिया से 7.5, फ्लोर का रख दिए वैल्यू, एरिया से मल्टीप्लाई कर दिए 4.5, और हमको सेलिंग का नहीं पता था तो सेलिंग का एज इट इज़ रख दिए, एरिया से मल्टीप्लाई कर दिए। इन सबको सॉल्व किए तो 12 प्लस 150 ए थ्री आया, इसको बना लिए इक्वेशन 1, ठीक है। अब बाकी जो हमको क्वेश्चन में गिवन था, टी दिया था, फार्मूला हम लोग उतार दिए और वॉल्यूम यहाँ पे रख दिए, बाकी समेशन में जो चीज़ आया उसको एज इट इज़ रख दिए। अब देखो सारा वैल्यू तुम्हारे सामने है, बस तुमको केवल ए थ्री निकालना है। ए थ्री निकालना है तो ये पूरा पार्ट को हम कहाँ उठा के लेके चल गए, इधर लेके चल गए, और बाकी वाला पार्ट को नीचे ले आए। अब मेरे को केवल ए थ्री निकालना है, तो ए थ्री निकालना है तो हम क्या करेंगे, ये जो दोनों चीज़ है, <clears throat> ये पहले चीज़ तो ट्वेल्व जो है ये प्लस में है, तो इसको उधर भेजेंगे तो ये चल जाएगा माइनस में, और ये जो वन फिफ्टी है वो क्या है, मल्टीप्लाई में है, तो उधर भेजेंगे तो डिवाइड में चल जाएगा, तो ये बन जाएगा ट्वेल्व बाई वन फिफ्टी। अब बाकी इसको सॉल्व किए, सॉल्व वॉल्व करने के बाद हमारा जो ए थ्री आया वो ए थ्री कितना आ गया है आपका, देख लीजिए यहाँ पे ए थ्री आ गया zero point six five five, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो गया। तो क्वेश्चन में दम नहीं था, क्वेश्चन में बस कॉन्सेप्ट बहुत ही ब्रीफ पूछा गया था, और ये जो पॉइंट्स में दिया गया है ना तो इसको सॉल्व करने में थोड़ा टाइम जा सकता है। बाकी कॉन्सेप्ट रिवर्बरेशन का एक ही होता है, फार्मूला एक ही होता है, इसी में से कहीं भी घुमाया जा सकता है। फ्लोर में गड़बड़ी कर देगा या वॉल में गड़बड़ी कर देगा या फिर सेलिंग में गड़बड़ी कर देगा और क्वेश्चन टू द पॉइंट पूछ देगा, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा चीज़ है, अगर आप कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ गए तो एक छोटा सा फार्मूला है, उसको यूज़ करके आप बना सकते हैं, ठीक है। अगर ये चीज़ नहीं समझ में आए तो फिर से आप इस चीज़ को देखिएगा, ऑब्वियस सी बात है, समझ में आ जाएगी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, जो, जो हमारा कॉन्सेप्ट है ये diploma सेकंड सेमेस्टर के पार्ट से आया हुआ है। इसमें हम लोग देख रहे हैं आपका लाइट का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इसमें लाइट पे हमारा क्वेश्चन आया है। इसमें क्या कह रहा है कि the radii of curvature of surface of a double convex lens, double convex lens है, ठीक है, जिसका रेडी ऑफ कर्वेचर दिया हुआ है 20 centimetre and 40 centimetre and its focal length is 20 centimetre. The refractive index of the water with respect to glass is, क्या होगा, ये ऑप्शंस आपके सामने है। तो इसको समझने के लिए हम लोग को एक चीज़ समझना पड़ता है जिसको हम लोग बोलते हैं लेंस मेकर फार्मूला, ठीक है। और लेंस मेकर फार्मूला को समझने से पहले आपको लाइट का बेसिक्स पता होना चाहिए। जैसे कि आप लोगों ने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा लाइट में कि रिफ्लेक्शन क्या होता है, ठीक है, रिफ्लेक्शन क्या होता है, रेफ्रैक्शन क्या होता है, ठीक है। फिर उसके बाद आप लोगों ने पढ़ा होगा साइन कन्वेंशन, है ना। साइन कन्वेंशन नहीं आता है तो इसको देख के ही आना। साइन कन्वेंशन, साइन कन्वेंशन के बाद आपका मिरर फार्मूला, ठीक है, ये सब आप लोगों ने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा। तो ये सारा चीज़ आपको आना चाहिए, तभी आप इस लेंस मेकर फार्मूला वाले डेरिवेशंस को समझ पाओगे। अगर ये चीज़ नहीं आता है तो अभी वीडियो को रोक दो, जाओ पहले ये चीज़ को कहीं से सीख लो, ठीक है, क्योंकि ये टेंथ का चीज़ है। थोड़ा सा खाली एक रिकॉल ले लो, फिर उसके बाद लेंस मेकर फार्मूला पे बात करेंगे। अब ध्यान दीजिएगा, लेंस मेकर फार्मूला को समझने से पहले यहाँ पे हमको क्या कह रहा है, डबल कन्वेक्स लेंस, ठीक है। तो डबल कन्वेक्स लेंस, देखो लेंस मेकर फार्मूला यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन ये लेंस मेकर फार्मूला का डेरिवेशन नहीं है, पहली बात। यहाँ डबल कन्वेक्स लेंस लिखा हुआ है, तो पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, रिफ्रैक्शन एट कन्वेक्स सरफेस देख रहे हैं, माने एक कन्वेक्स सरफेस पे रिफ्रैक्शन कैसे होता है वो देख रहे हैं। फिर इसके बाद इसका डबल कन्वेक्स सरफेस होगा, तब आएगा आपका लेंस मेकर फार्मूला, ठीक है।
तो देखिए रिफ्रैक्शन एट कन्वेक्स सरफेस अगर हम देखें तो मान लीजिए यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है। अब ये आपका कन्वेक्स सरफेस है, ये आपका एन वन मीडियम, ये एन टू मीडियम, माने ये एयर है और ये ग्लास है, ठीक है। मतलब एयर है तो ये रेयरर हो गया और ये डेंसर हो गया, बात को ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है हमारा पॉइंट साइज ऑब्जेक्ट है, ये पॉइंट साइज ऑब्जेक्ट जब यहाँ से ऐसे जाता है तो ये रिफ्लेक्ट करके यहाँ पे एक इमेज बनाता है। और ये वाला जो पी सी जो लाइन जा रहा है ये बेसिकली नॉर्मल है, क्योंकि आप सबको पता होना चाहिए कि जो भी लाइन सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करता है वही रास्ते वो वापस चला जाता है, इसलिए वापस चला जाता है क्योंकि वो नॉर्मल होता है, ठीक है। तो इसको इस डेरिवेशन को करने से पहले कुछ एजम्पशंस हैं जिसको हम लोग को मानना पड़ता है। जैसे एजम्पशंस क्या है, object should be point size, point size ही ऑब्जेक्ट ले सकते हैं। अगर हम बड़ा ऑब्जेक्ट ले लेंगे तो डेरिवेशन नहीं होगा। Object should be point size. Ray are very close to the principal axis, और जो रे है ना ये बहुत क्लोज है प्रिंसिपल एक्सिस के, इसी वजह से जो साइन आई होता है वो आई के बराबर हो जाता है और जो साइन आर होता है वो आर के बराबर हो जाता है। और यहाँ पे जो ओ एन है ये देख रहे होंगे ओ एन ओ पी के बराबर हो जाता है, क्योंकि ये रे बहुत ही क्लोज है, माने इसके ये वाला प्रिंसिपल एक्सिस के बहुत ही क्लोज है, इसके वजह से ओ एन ओ पी के बराबर हो जाता है। और यहाँ जो साइन आई है वो आई के बराबर और साइन आर आर के बराबर। तो फिर से एक बार हम लोग डायग्राम पे बात करते हैं कि यहाँ से ऑब्जेक्ट निकला, ऑब्जेक्ट का रे निकला गया, यहाँ पे ये वाला लाइन नॉर्मल बन गया है क्योंकि ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास कर रहा है, और यहाँ से ये रिफ्लेक्ट कर गया, ठीक है। अब रेयरर से डेंसर जा रहा है तो क्या होगा, तो तुम लोगों को एक मैंने ट्रिक दिखाया था, ट्रिक बताया था डी ए आर का, डी फॉर डेंसर, ठीक है, ए फॉर अवे और आर फॉर रेयरर। जब डेंसर से रेयरर जाएगा तो अवे जाएगा, और जब रेयरर से डेंसर आएगा तो टुवर्ड जाएगा। तो यहाँ रेयरर से डेंसर जा रहा है तो ये टुवर्ड द नॉर्मल, माने नॉर्मल की तरफ बेंड करेगा, तो नॉर्मल की तरफ बेंड कर रहा है तो यहाँ बनेगा इमेज। आप ध्यान देना, ऑब्जेक्ट जो इमेज, ऑब्जेक्ट के साथ जो एंगल बन रहा है प्रिंसिपल एक्सिस का उसको बोलते हैं अल्फा, इमेज के साथ जो एंगल बन रहा है उसको बोलते हैं बीटा, और जो नॉर्मल के साथ एंगल बन रहा है उसको हम लोग बोलते हैं गामा। और देखो यहाँ से नॉर्मल के साथ और इंसिडेंट रे के साथ यहाँ इंसिडेंट एंगल बन गया, और ये नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के साथ यहाँ पे आपका एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बन गया, ठीक है। अब यहाँ से देखिएगा ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है यू, यहाँ से यहाँ तक आपका आर, और यहाँ से यहाँ तक आपका भी, माने इमेज डिस्टेंस, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया होगा। अब आते हैं स्नेल्स लॉ पे। अब आप में से बहुत सारे बच्चों को डर लग रहा होगा सर ये स्नेल्स लॉ क्या है, तो स्नेल्स लॉ से डरना नहीं है। जैसे आप लोगों ने रिफ्रैक्शन का फार्मूला समझा है ना, रिफ्रैक्शन का फार्मूला बेसिकली क्या होता है, आपने टेंथ क्लास में ही पढ़ा होगा कि sine i by sine r, है ना। वो जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है one with respect to two क्या होता है, sine i by sine r. तो उसको हम लोग लिखते हैं N two by N one is equal to sine i by sine r. और हमको एजम्पशन में पहले ही कह दिया गया है कि वो जो साइन आई है वो आई के बराबर होगा और साइन आर आर के बराबर होगा। तो N two by N one is equal to I by R, ठीक है। अब इसको हम इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, N two R is equal to N one I, ठीक है। नाउ In triangle O M C, कौन सा ट्रायंगल ले लिया हमने, ध्यान से देखेंगे हम लोग, क्या ओ एम सी, ओ है यहाँ पे और आपका एम तो मैंने यहाँ पे बनाया ही नहीं है, तो ओ ये वाला पॉइंट होना चाहिए आपका एम, ठीक है। ओ एम सी ये वाला ट्रायंगल हम ले रहे हैं। ओ एम सी अगर हम लेंगे ट्रायंगल तो आप सबको पता है, आपने बचपन में पढ़ा होगा कि अगर हम जैसे मान लीजिए इस तरह का चीज़ अगर देखते हैं हम लोग, तो हम लोगों ने वहाँ पे पढ़ा था कि ये बन गया एक्सटीरियर एंगल और ये जो एक्सटीरियर एंगल है ये दो इंटीरियर एंगल के सम के बराबर होता है, है ना। Exterior angle is equal to sum of the opposite of two interior angle. ये जो अपोजिट में जो टू इंटीरियर एंगल है इनको जोड़ने से एक्सटीरियर एंगल के बराबर आता है। तो यही प्रॉपर्टी यहाँ पे हम लोग यूज़ कर रहे हैं। इस ट्रायंगल को हमने लिया है ओ एम सी, इसमें देख रहे हैं ये एक्सटीरियर एंगल है और ये दोनों इंटीरियर एंगल है, तो अल्फ़ा और गामा को जोड़ करके आई के बराबर आएगा, मतलब कि ये इंटीरियर एंगल और ये एक्सटीरियर एंगल। तो वही चीज़ यहाँ लिखा है हमने, O M C alpha plus gamma is equal to I, ठीक है। और उसी तरह से in triangle M C I, M C I मतलब मोटा मोटी दिमाग में एक, एक बात रखना कि ये वाला ऑब्जेक्ट के साथ जो बन रहा है उसके लिए और ये वाला जो इमेज के साथ बन रहा है उसके लिए, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट के साथ जो ट्रायंगल लिए थे वो ओ एम सी था, जिससे निकल के आया alpha plus gamma is equal to I, और यहाँ जो ट्रायंगल था वो बेसिकली आपका क्या था, इमेज के साथ था एम सी आई, जिससे निकल के आपका आया क्या, ये देखो एम सी आई। इससे क्या हो रहा है आपका जो इसका एक्सटीरियर एंगल है, इसका एक्सटीरियर एंगल क्या हो जाएगा, इस ट्रायंगल को ध्यान से समझिएगा, एम सी आई। तो आप कह सकते हैं कि R plus beta is equal to gamma, R plus beta is equal to gamma, क्योंकि ये दो इंटीरियर एंगल है और ये एक्सटीरियर एंगल है, तो R plus beta is equal to gamma हो गया। तो इस हिसाब से आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, गामा माइनस बीटा। तो देखिए आप लोग यहाँ पे हमने यहाँ आई निकाला और यहाँ पे आर निकाला। अब फिर उसके बाद कुछ नहीं करना, ये जो टू और थ्री है इसको उठा के किस में डाल देना है, वन में डाल देना है। एकदम स्टेप बाय स्टेप देखो, सबसे पहला काम ये रहता है, ठीक। दूसरा काम रहता है आई और आर को निकालना। आई और आर को निकाल के इसमें पुट कर दिए। आई के जगह पे जो चीज़ हम लोग निकाले हैं अल्फ़ा प्लस गामा, आर के जगह पे गामा माइनस बीटा। तो आर के जगह पे हम लोग यहाँ देखो पुट कर दिए गामा माइनस बीटा और आई के जगह पे अल्फ़ा प्लस गामा। बस इसके बाद इसमें क्या हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये N two gamma minus N two beta, N one alpha minus N one gamma, ठीक है। अब देखो जो एन टू गामा वाला पार्ट है ना, यहाँ भी देखो गामा वाला पार्ट, यहाँ भी गामा वाला पार्ट, तो गामा वाला पार्ट को हम क्या करेंगे, एक साथ कर देंगे। तो N two gamma minus N one gamma is equal to, यहाँ पे क्या बच रहा था, N one alpha as it is, और इधर से माइनस था तो ये वाला पार्ट उठ के किधर आ जाएगा, इधर आ जाएगा, तो बन जाएगा एन टू बीटा।
ठीक है, इसमें से गामा को ले लेंगे कॉमन तो बनेगा N two minus N one into gamma और यहाँ पे N one alpha plus N two alpha, ये बन गया इक्वेशन फोर। इतना निकालना हम लोग का काम नहीं था। अब हम लोग इतना निकाल लिए, इतना निकालने के बाद हमको गामा, अल्फा और बीटा को रिप्लेस करना है, यहाँ से हटा देना है, क्योंकि गामा, अल्फा, बीटा का हमारा कोई काम नहीं है, ठीक है। तो अब इसको हटाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको हटाने के लिए हम लोग ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ करेंगे। और ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ करने के लिए यहाँ पे हम एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन करेंगे और इस कंस्ट्रक्शन में हम लोग यहाँ पे एक एम एन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। ये एम एन इसलिए ड्रॉ किया हमने क्योंकि बहुत सारे बच्चों को डाउट होता है कि सर ये कर्व है, तो कर्व है तो इसको हम ट्रायंगल थोड़ी ना मान सकते हैं। लेकिन तुमको मैं, मैंने पहले ही बता दिया था एजम्पशन में कि ये बहुत ही क्लोज है प्रिंसिपल एक्सिस के, इसीलिए इस कर्व को आप स्ट्रेट मान सकते हैं, ठीक है। तो ये एक ट्रायंगल ले लिया हमने। अब इसके बेसिस पे अल्फा अगर हम देखें तो आप ध्यान से सोचो, अगर हम देखें अल्फा इज इक्वल टू क्या होगा, M N by O N, है ना। अगर, क्योंकि थीटा बेसिकली क्या होता है, आर्क बाई रेडियस, तो अगर देखें तो थीटा इज इक्वल टू ये है आर्क और ये है रेडियस, तो M N by O N होगा, ठीक है। उसी तरह से अगर हम गामा का बात करें तो ये बन जाएगा M N by N C, है ना। उसी तरह से अगर हम बात करें बीटा का तो बन जाएगा M N by N I. अब ये जो एन आई है वो पी आई के बराबर होगा, क्योंकि ये बहुत ही बहुत ही क्लोज है, मैंने शुरू में ही बोला था ये बहुत ही क्लोज है, तो एन आई होना चाहिए था, लेकिन हम लोग इसको पी आई लिखेंगे। तो वही चीज़ अभी आगे देखते हैं। देखो आप सबको पता है थीटा का फॉर्मूला होता है आर्क बाई रेडियस, तो अल्फा इज इक्वल टू क्या हो गया, M N by O P. देख रहे हो आप लोग, M N by O P, ठीक है। होना चाहिए था क्या, M N by O N, लेकिन क्या लिखा रहा है, M N by O P. क्यों लिखा रहा है ओ पी, क्योंकि ये बहुत ही आपस में मतलब क्लोज है एकदम। क्यों क्लोज है, क्योंकि ये वाला जो लाइन है अभी पिक्चर में ऊपर उठा हुआ है, लेकिन ये बहुत ही सामने रहता है, ठीक है। उसी तरह से बीटा निकालेंगे तो लिखा निकल जाएगा M N by P I, ठीक है। देखो M N by P I. उसी तरह से अब यहाँ पे थोड़ा सा ये अल्फा बीटा तो निकल गया, उस तरह से गामा जब निकालेंगे तो गामा निकल जाएगा M N by P C. अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ये जो ओ पी है, ये ओ पी बेसिकली क्या है, ओ पी यू के बराबर है, ठीक है। अब साइन कन्वेंशन में इधर जो भी चीज़ आता है वो माइनस होता है, इधर जो भी चीज़ आता है वो प्लस होता है। तो ओ पी इधर आ रहा है तो ये क्या हो जाएगा, माइनस ऑफ यू, जबकि पी आई, ये देखो पी आई भी जो है पी आई के बराबर है, तो ये होगा प्लस, ये भी होगा प्लस, लेकिन इधर वाला चीज़ जो होगा वो क्या हो जाएगा माइनस, क्योंकि साइन कन्वेंशन में इधर माइनस इधर प्लस, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे हो रहा है, M N by minus of U, minus of U क्यों लिखा, क्योंकि ओ पी के जगह पे यू का वैल्यू आता है, उसी तरह से पी आई के जगह पे वी का वैल्यू आता है, उसी तरह से पी सी के जगह पे आर का वैल्यू आता है। तो हमने यहाँ से अल्फा, देखिएगा यहाँ पे अल्फा बीटा और हमने यहाँ से गामा का वैल्यू निकाल लिया और उसको किसमें रिप्रेस कर दिया, यू वी और आर के टर्म में रिप्रेस कर दिया। तो जैसे जैसे हमारे यहाँ पास गामा था तो कुछ नहीं करना है, गामा के जगह पे M N by R, alpha के जगह पे M N by V, beta के जगह पे एम एन बाई यू.
गलत रख दिया क्या हमने? हाँ नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, एन टू वाला चीज़ हमने आगे रखा है, ये वाला चीज़ बाद में रखा है, ठीक है। तो ये चीज़ ऐसा रखा हमने, ऐसा रखने से क्या हुआ, N two minus N one, ये देखो यहाँ भी एम एन है, यहाँ भी एम एन है, यहाँ भी एम एन है, तो एम एन को कॉमन लेके यहाँ से एम एन और इधर से एम एन कट गया है, तो यहाँ से क्या बचेगा, N two minus N one by R, और यहाँ बचेगा N two by V minus, यहाँ ये यू वाला माइनस जो था उसके वजह से एन वन बाई यू. ये आपका बन गया क्या, रेफ्रैक्शन एट कन्वेक्स सरफेस, केवल एक सरफेस के लिए रेफ्रैक्शन का ये हुआ, ठीक है। अब इसके बाद देखो, ये तो था कैसा सरफेस के लिए, कन्वेक्स सरफेस के लिए। अब यहाँ पे कनकेव सरफेस के लिए है, तो कनकेव सरफेस को आपको खुद से समझना है, क्योंकि कन्वेक्स सर, कनकेव सरफेस में भी सेम वही चीज़ है, एजम्पशन पॉइंट साइज होना चाहिए साइन आई साइन आर के बराबर, वही सेम चीज़ सब कुछ है, सारा स्टेप भी वही है। देख लो आप लोग, पहले ये चीज़ बना, फिर यहाँ से आई निकाला, आर निकाला, फिर इसके बाद हम लोगों ने आई आर के जगह पे पुट किया, पुट करने के बाद देखो यहाँ इक्वेशन फोर बना, इक्वेशन फोर करने के बाद वही यहाँ से अल्फ़ा बीटा और गामा का वैल्यू निकाले, इस पार्ट पे देखो अल्फ़ा बीटा और गामा का वैल्यू निकाले और यहाँ पे पुट कर दिए, पुट करके यहाँ भी फार्मूला ऐसा आ गया। तो कनकेव सरफेस पढ़ना नहीं था, लेकिन मैंने एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए लिख दिया कि भैया आप लोग एक बार कनकेव सरफेस का देख लीजिएगा, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, जो लेंस मेकर फार्मूला होता है, लेंस मेकर फार्मूला में हाँ अब ध्यान दीजिएगा, देखिए लेंस मेकर फार्मूला क्या होता है। लेंस मेकर फार्मूला काफ़ी ही मतलब अच्छा है, टफ है। तो देखो लेंस मेकर फार्मूला में कुछ नहीं होता, लेंस मेकर फार्मूला में सिंपल इतना समझ जाओ, इसको समझ गए लेंस मेकर फार्मूला समझ में आ जाएगा। इसमें क्या है कि इसमें दो सरफेस है, ठीक है, एक रेयरर डेंसर। अब इसमें ये वाला जो सरफेस है ये फर्स्ट कनकेव लेंस का सरफेस है, ये दूसरा कनकेव लेंस का सरफेस है, ठीक है। तो ये पहला सरफेस के लिए फार्मूला ये और दूसरा सरफेस के लिए फार्मूला ये, इधर वाला सरफेस के लिए फार्मूला ये और दूसरे सरफेस के लिए फार्मूला ये। इसमें देखो एक एजम्पशन मान के चलना है कि जहाँ से ऑब्जेक्ट से रे अगर निकल रहा है तो वो रियल ऑब्जेक्ट है, और अगर कहीं पे ऑब्जेक्ट का रे माने तुमको ऐसा लग रहा है कहीं दूर से ये आ रहा है, जैसे ये रियल जो रे है ये लग रहा है तुमको कहीं दूर से आ रहा है, कहाँ से आ रहा है तुमको पता नहीं, जैसे इसमें तो पता है ना तुमको कि इस पॉइंट से आ रहा है तो ये रियल ऑब्जेक्ट हो गया, लेकिन इसमें तुमको अगर पता है कि बहुत माने कहाँ से आ रहा है हमको नहीं पता, भले इधर पहले ऐसे था लेकिन अगर यहाँ से ऐसे मुड़ गया है तो तुमको पता नहीं कि कहाँ से आ रहा है ये, तो इस तरह के ऑब्जेक्ट को हम लोग बोलेंगे वर्चुअल ऑब्जेक्ट। और यहाँ जो लेंस यूज़ करेंगे बहुत ही थिन होगा, बहुत ही थिन। क्यों थिन होता है इसलिए सुनो, क्योंकि अगर यहाँ से हम यू भी नापें तो इधर वाला, इधर वाला जो यू भी होगा दोनों में डिफरेंसेस आ जाएगा, इसीलिए इसको बोला जाता है कि बहुत थिन होता है। और एक्चुअली में ऐसा थिन होता है कि ये यू भी को हम लोग जो डिस्टेंस होता है उसको हम लोग इजीली नेग्लेक्ट कर पाते हैं।
ठीक है, तो लेंस मेकर फार्मूला का डायग्राम देखिए, यहाँ पे हमने एक लेंस ले रखा है X M Y N X, माने ये पूरा लेंस है, ठीक है। इसकी पहला जो सरफेस है वो है एक्स एम वाई और दूसरा जो सरफेस है एक्स एन वाई है, ठीक है। पहले सरफेस पे ऑब्जेक्ट से रे जा रहा है, बेंड कर रहा है, बेंड करने के बाद दो इमेजेस बना रहा है। अब दो इमेजेस कैसे बना रहा है इस पर थोड़ा सा डाउट हो जाता है बहुत कोई को। देखो पहले ऑब्जेक्ट गया, ये बेंड किया, बेंड करने के बाद इसको बनना कहाँ चाहिए था, अगर केवल एक सरफेस रहता, सोचो खाली केवल एक सरफेस रहता तो केवल एक सरफेस रहता तो ये लाइन को यहाँ आना चाहिए था, लेकिन इसके बाद दूसरा सरफेस भी था तो इसकी वजह से ये और बेंड हो गया और, और बेंड होकर ये आई यहाँ पे बना लिया। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये वाला दूरी हो गया यू, ये वाला दूरी हो गया भी और ये वाला दूरी हो गया भी डैश, ठीक है, क्योंकि ये एक इमेजिनरी ऑब्जेक्ट बन चुका है, क्योंकि इसके रे को पता नहीं कि कहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो ये एन वन से जा रहा है एन टू में, मैंने रेयरर से जा रहा है डेंसर, फिर डेंसर से जा रहा है रेयरर, ये थिकनेस है। तो कुछ नहीं करना है, four surface X M Y lens जो हमने रिफ्लेक्शन वाला फार्मूला निकाला था N two minus N one by R one, वही यहाँ पे हमने लगा दिया N two by V one minus N one by U. उसी तरह से four surface X N Y, X N Y के लिए, एक्स एन वाई के लिए हमने लगा दिया N one minus N two divided by R two, N one by V minus N two by V dash, ठीक है। जैसे यहाँ पे यू था ना, अब देखो यहाँ पे वी डैश जो है ये बन गया है कौन सा object, imaginary object, imaginary object बन गया है, ठीक है। यही लगाया, फिर दोनों इक्वेशन को हम लोग क्या कर देते हैं, इक्वेट कर देते हैं। जैसे ही दोनों इक्वेशन को इक्वेट करते हैं तो इधर वाले पार्ट को ऐड करते हैं और इधर वाले पार्ट को भी ऐड करते हैं। दोनों साइड से जब हम ऐड करेंगे तो यहाँ वाला N two by V one और यहाँ से N two by V one cut जाएगा, यहाँ केवल बचेगा एन वन, ठीक है, यहाँ भी बचेगा केवल एन वन। तो एन वन को अगर हम लोग कॉमन ले लें तो कुछ ये माइनस इधर जाएगा तो लिखा जाएगा one by V minus one by U, और यहाँ पे N two minus N one को अगर हम कॉमन ले लें तो यहाँ से बन जाएगा one by R one minus one by R two, ठीक है। अब तुम सोच रहे हो कि सर बीच में प्लस का साइन था तो माइनस कैसे हो गया, तो देखो यहाँ पे ध्यान से, यहाँ पे N two minus N one है और यहाँ पे N one minus N two है। तो जब हम इसको N two minus N one करेंगे तो आगे में साइन आएगा ना माइनस का, इसीलिए N two minus N one किया तो आगे में साइन आया माइनस का, तो उसी बेसिस पे लिखा गया one by R one minus one by R two और यहाँ पे N one one by V minus one by U, ठीक है। अब इसमें कुछ नहीं, ये जो एन वन है ये नीचे डिवाइड में आ जाएगा इसके, तो फार्मूला कुछ इस तरीके से जनरेट होगा हमारा, देखो। और ये फार्मूला कब होता है, जब यू रहे इन्फिनिटी पे और वी रहे एफ पे, तो ये बन जाएगा N two minus N one, उधर से एन वन आ गया नीचे, ये बना one by R one minus one by R two, one by F. और ये जो भी था मैंने पहले ही बोल दिया वी कहाँ रहना चाहिए एफ पे, और यू कहाँ रहना चाहिए इन्फिनिटी पे। तो यहाँ यू था ना, तो यू के जगह रख दी इन्फिनिटी, अब इन्फिनिटी रख दी तो ये पूरा पूरी हो गया जीरो। तो बना फार्मूला क्या, N two by N one minus one, क्योंकि देखो ध्यान से इसको जब तुम डिवाइड करोगे separately N two by N one और यहाँ से भी एन वन, तो एन वन एन वन तो कट के वन बन जाएगा, तो बनेगा क्या N two by N one minus one, one by R one minus one by R two is equal to one by F. इसको हम one N two minus one, one by R one minus one by R two is equal to F लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये स्पेशल केस दिया हुआ है, क्या कि इस पर भी क्वेश्चन आता है। देखो स्पेशल केस में क्या है, एयर में है तो यहाँ पे फोर्स, मतलब फोर्स बोल रहे हैं, फोकल लेंथ ऑफ एयर रखना, और वाटर में दिया है तो फोकल लेंथ ऑफ लिक्विड रखना, और जब तुम दोनों को डिवाइड करोगे तो डिवाइड करके तुम्हारा फार्मूला कुछ इस तरीके का बनेगा। अब जैसे इस पर भी क्वेश्चन दे देता है कभी-कभी कि ये आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर दिया हुआ है ग्लास के रिस्पेक्ट में, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर निकालना है आपको ग्लास के रिस्पेक्ट में। तो ध्यान से देखना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर दिया है थ्री बाई टू, वाटर का दिया है फोर बाई थ्री, दोनों को बस ये वाला फार्मूला एडजस्ट करो F L by F A वाला, और ये लगा दो refractive index of air three by two minus one और refractive index of water, water में हो जाएगा four by three minus one. Solve करो, सॉल्व करके वैल्यू कितना आ जाएगा आपका यहाँ पे नाइन बाई एट। तो इस तरह से क्वेश्चन भी आया है पार्ट टू में, मतलब पार्ट टू क्या, इसके बाद वाला जो क्वेश्चन होगा ना उस क्वेश्चन में ये दिख जाएगा, इसलिए मैंने पहले थोड़ा सा डिस्कस कर दिया। अब देखो सॉल्यूशन कैसे किए हम लोग, तो कुछ नहीं, using lens maker formula, lens maker formula का यूज़ किया, फोकल लेंथ यहाँ डाल दिया है म्यू माइनस वन, म्यू मतलब वही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और यहाँ one by R one minus one by R two, mu minus one as it is चलते गया, क्योंकि हमको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही निकालना है ना। इसमें यहाँ कुछ नहीं, साइन कन्वेंशन का खाली खेला है, और साइन कन्वेंशन मैंने बता दिया, लेफ्ट साइड में जो भी रहेगा नेगेटिव, राइट साइड में जो भी रहेगा उसको पॉजिटिव ले लेना। वही चीज़ यहाँ पे रखे, रख के सॉल्व किए, तो यहाँ जो म्यू आया, म्यू को हम लोग यहाँ पे निकाले तो म्यू आ गया फाइव बाई थ्री, लगभग वन पॉइंट सिक्स सेवन के। तो बहुत ही ईजी सा चीज़ था, लेकिन अगर यह फार्मूला आप नहीं समझ पाते तो ये इस तरह का क्वेश्चन कभी नहीं बना पाते, इसीलिए इस फार्मूले को और अच्छे से समझिएगा। अगर यहाँ से नहीं समझ में आया तो यूट्यूब वगैरह पे सर्च करके लेंस मेकर फार्मूला को एकदम अच्छे से समझ लेना, ठीक है, उससे क्वेश्चन आएगा। अब आगे देखो, मैंने बोला ना कि इसके बाद वाला जो क्वेश्चन है उसमें ये चीज़ देखने को मिल जाएगा, the refractive index of water and glass four by three and three by two respectively, the refractive index of water with respect to glass क्या होगा। तो देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर दिया है फोर बाई थ्री, ग्लास दिया है थ्री बाई टू। अब बोल रहा वाटर का ग्लास के साथ, तो जब वाटर का ग्लास के साथ बोला तो कुछ नहीं, इसको दोनों को डिवाइड कर दो, डिवाइड कर दिए, ग्लास वाला ऊपर वाटर वाला नीचे, डिवाइड किए, क्या आ गया नाइन बाई एट। ये चीज़ मैंने पहले ही बता रखा था। अच्छा, इसके बाद बोल रहा है with the increase of wavelength, जब वेवलेंथ बढ़ाएंगे तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा। देखो खुद से सोचो, वेवलेंथ बढ़ाओगे, वेवलेंथ बढ़ाओगे तो वेव जो है वो बड़ा बड़ा बनेगा, ठीक है, अब वेव जो बड़ा बड़ा बनेगा तो वहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि वेवलेंथ जो अब आप बढ़ाएंगे तो वहाँ पे जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब क्या होता है, वो एक तरह का रेशियो होता है स्पीड ऑफ लाइट का, ठीक है। तो अगर वेवलेंथ बढ़ा देंगे तो वहाँ जो रेशियो वो डिक्रीज कर जाएगा। या फिर सिंपल सी बात में एकदम रिलेशन याद रख लेना कि वेवलेंथ जो होता है वो रेसिप्रोकल होता है किसके, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के, इसीलिए वेवलेंथ बढ़ाएंगे तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स घटेगा, याद रखना, ठीक है। इस पे क्वेश्चन आएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 111, जिसमें हम लोग बात करेंगे इक्वी पोटेंशियल सरफेस की। हाँ चलिए, क्वेश्चन नंबर 111 में हम लोग बात करेंगे इक्वी पोटेंशियल सरफेस की, क्योंकि इसमें पूछ रहा है कि इक्वी पोटेंशियल सरफेस जो होता है इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्सेस का, वो कितने डिग्री से कट करता है। तो सबसे पहले देखो इक्वी पोटेंशियल सरफेस का मतलब क्या होता है, एक ऐसा सरफेस जहाँ पे पोटेंशियल हर पॉइंट पे क्या है, सेम है, उस तरह के सरफेस को बोलते हैं इक्वी पोटेंशियल। अब इक्वी पोटेंशियल सरफेस बनाने के लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन होता है ना, वो हमेशा 90 डिग्री ही बनाता है, तभी आपका इक्वी पोटेंशियल सरफेस बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा, ठीक है। तो वही लिख रहे हैं यहाँ पे कि दो surface in which electric potential is same at all point that is called equipotential surface. और इसमें जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है हमेशा 90 डिग्री ही बनाता है अपना सरफेस से, तभी वो इक्वी पोटेंशियल सरफेस होता है। इसीलिए कोई पूछे कि इक्वी पोटेंशियल सरफेस क्या होता है, तो बोलना है कि उसमें हर पॉइंट पे पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा। और वो कब सेम हो पाता है, जब इलेक्ट्रिक फील्ड सरफेस से, कौन, इलेक्ट्रिक फील्ड सरफेस से क्या बनाएगा, 90 डिग्री बनाएगा। कौन सा सरफेस, जो भी सरफेस है, जैसे मतलब इसका जो सरफेस बन रहा है ना, एयर का सरफेस हो गया या कोई भी चीज़ का सरफेस, उससे कितना बनाएगा ये, 90 डिग्री बनाएगा। कौन, इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इसीलिए कट करता है ईच अदर एट 90 डिग्री, ठीक है। इसके बाद देखो, इसके बाद कूलम्स लॉ पे क्वेश्चन है। कूलम्स लॉ में क्या है, two fix point charge four Q and two Q. इस तरह क्वेश्चन को एकदम समझ लेना यार, मैंने इलेक्ट्रोस्टैटिक के क्लास में भी ये वाला क्वेश्चन कराया है कि दो पॉइंट चार्ज है four Q and two Q are separated by a distance of X, when should be a third charge Q be place for it to be equilibrium. बोल रहा है कि दो चार्ज है four Q and two Q, ठीक है, डिस्टेंस है इनके बीच का एक्स, तो बोल रहा है कि कितना डिस्टेंस पे हम तीसरा चार्ज को रखेंगे कि वो इक्विलिब्रियम हो जाए। तो देखो इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है, इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि दोनों साइड से फोर्सेस सेम लग रहे हैं। तो देखो एकदम कॉन्सेप्ट को एकदम बहुत ईजिली से समझ लो। ईजिली से क्या है, यहाँ पे मैंने ऐसे ही समझा देता हूँ थोड़ा सा कि मान लो यहाँ पे कोई फोर क्यू चार्ज रखा हुआ है, यहाँ पे कोई क्यू चार्ज रखा हुआ है, इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, इनके बीच का डिस्टेंस है एक्स। बोल रहा है कि यहाँ पे बोल रहा है कि ऐसा कौन सा पॉइंट पे रखेंगे कि इक्विलिब्रियम हो जाए। तो मान लो कोई भी पॉइंट तुम ले लो और वहाँ पे क्या करो, अपने से वो क्यू चार्ज रख दो। तो अगर ये पूरा डिस्टेंस एक्स है तो ये वाला जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस को अगर तुम ए मान लेते हो तो ये वाला डिस्टेंस क्या हो जाएगा, एक्स माइनस ए हो जाएगा, ठीक है। और बोल देना है कि इन दोनों के बीच का फोर्स और इन दोनों के बीच का फोर्स, दोनों फोर्स इक्वल है, उसके बेसिस पे आपका डिस्टेंस निकल जाएगा, ठीक है। तो अभी हम लोग इस चीज़ को देखेंगे।
लेकिन पहले समझते हैं कि कॉन्सेप्ट कौन सा है। कॉन्सेप्ट है कूलम्स लॉ। तो आप सबको पता होगा according to Coulomb law the electrostatic force between two point charge is directly proportional to product of their charge and inversely proportional to distance of square between them. यह सबको पता होगा आप लोग को कि जो चार्ज है, दो चार्ज के बीच में प्लस प्लस में रिपल्सन होता है, माइनस माइनस में रिपल्सन होता है, प्लस माइनस में अट्रैक्शन होता है। तो आप सबको पता होगा कि जो फोर्स होता है इन दोनों के बीच का वो क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है प्रोडक्ट ऑफ चार्ज के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन आर स्क्वायर के। इन दोनों को मिलाते हैं तो क्या आ जाता है, F directly proportional to Q one Q two by R square. Proportionality हटाते हैं तो के आ जाता है। ये के बेसिकली है क्या, तो के का आपको वैल्यू पता होगा क्या होता है, one by four pi epsilon naught. अब इसमें से बहुत सारे बच्चों से पूछ दिया जाता है कि, या फिर आप में से बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होगा कि के का वैल्यू कितना होता है, तो nine into ten three power nine, ठीक है। इसका ऐसा यूनिट क्या होता है, ये लोग आप, आप लोग खुद से पता कीजिएगा कि इसका ऐसा यूनिट क्या होता है। हालांकि इसका ऐसा यूनिट मेरे में भी आप सबको पता होना चाहिए क्या होता है इसका ऐसा यूनिट। इसका ऐसा यूनिट होना चाहिए newton metre square coulomb per square, ठीक है। और एप्सिलॉन नॉट का ऐसा यूनिट जो होता है, एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू होता है eight point eight five into ten to the power minus twelve, ठीक है। और इसका ऐसा यूनिट होता है न्यूटन जो है ना, इसका उल्टा कर दो, न्यूटन इनवर्स मीटर पे पावर माइनस टू और सी सी स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाता है। तो ये बात की बात है। और वेक्टर फॉर्म में इस चीज़ को देखते हैं तो वेक्टर फॉर्म में आपका यही चीज़ में कुछ नहीं, यहाँ पे केवल आर वेक्टर लग जाता है और नीचे आर क्यूब हो जाता है, ठीक है। मैंने अपने वीडियो में बताया है इलेक्ट्रोस्टैटिक वाले में, ठीक है, नहीं भी बताया तो मेरा चैनल पे सेकंड सेमेस्टर का वीडियो अपलोडेड है, वहाँ पे आपको ये चीज़ मिल जाएगा, ठीक है। कूलम लॉ को आप और अच्छे से देख लेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने और भी डिटेल कर दिया, एप्सिलॉन नॉट का डिटेल कर दिया, के का डिटेल कर दिया, कैसे उसका यूनिट निकलता है वो भी है, ठीक है। एप्सिलॉन नॉट का यूनिट कैसे निकलता है, डायमेंशन कैसे निकलता है, डायमेंशन पे भी बता दिया कि मान लो अगर इसका यूनिट ही पूछ दिया, इसका ही यूनिट पूछ दिया या इसका डायमेंशन पूछ दिया, तो कहीं से भी आप फंसो ना एप्सिलॉन नॉट का, क्योंकि देख रहे हो क्वेश्चन कितना बन रहा है, एक इसका यूनिट, इसका यूनिट, दो क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, ठीक है, वैल्यू, पांचवा क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन, कुछ भी पूछ सकता है, है ना। ये हो गया कूलम लॉ। अब आते हैं मेन कहानी पे कि यार इसका आंसर कैसे होगा। तो देखो फोर क्यू चार्ज है, एक यहाँ पे क्यू चार्ज है, अगर ये पूरा डिस्टेंस आर है, इस डिस्टेंस को हम एक्स माने, ठीक है, तो ये वाला डिस्टेंस क्या हो जाएगा, आर माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। आर मैंने यहाँ पे आर मान के बनाया है, क्वेश्चन में एक्स दे रखा है तो आप एक्स माइनस ए करके बना सकते हैं। अब इसमें मैंने बीच में क्यू चार्ज रख दिया, क्यू चार्ज रखने से इक्विलिब्रियम कह रहा तो मतलब इन दोनों के बीच का फोर्स और इन दोनों के बीच का फोर्स, दोनों फोर्स सेम होना चाहिए। तो अगर हम एफ वन निकालेंगे तो K Q one Q two माने Q into four Q by R square माने एक्स का स्क्वायर। उस से एफ टू निकालेंगे तो K Q one Q two by R, R क्या है, एक आर माइनस एक्स का होल स्क्वायर। अब इक्विलिब्रियम में ये दोनों इक्वल होते हैं, इक्वल होते हैं तो दोनों को हम क्या कर देंगे, आपस में इक्वेट कर देंगे। जब आपस में इक्वेट करेंगे तो के के उड़ गया, क्यू क्यू उड़ गया, और यहाँ से क्यू इसके साथ उड़ जाएगा तो बचेगा four by X square divided by one by R minus X square. ये इसके साथ मल्टीप्लाई, ये इसके साथ मल्टीप्लाई, तो फोर आर माइनस एक्स का whole square is equal to X square. इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो हम देख रहे हैं फोर का स्क्वायर को हम लिख सकते हैं टू का स्क्वायर, ठीक है। ये सब पे स्क्वायर हो गया, तो ये स्क्वायर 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 तीनों साइड से कैंसिल हो गया, तो बच गया two r minus x is equal to x, तो two r is equal to three x, तो x is equal to two by three r, ठीक है। टू बाई थ्री है, टू बाई थ्री को अगर हम लोग डिवाइड वगैरह करेंगे, अच्छा देखो टू बाई थ्री किधर से आ गया, एक्स आया, और ये वाला चीज़ देखें तो ये वाला चीज़ कैसे हो जाएगा, आर माइनस एक्स माने r minus two r by three माने वन बाई थ्री। अब इनको डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करने से आपका कहानी क्लियर हो जाएगा। अब जैसे देखो मैंने जो क्वेश्चन में बनाया था फोर क्यू और क्यू के लिए बनाया था, और आपका शायद क्वेश्चन में आया है फोर क्यू क्यू के लिए नहीं आया है क्वेश्चन, क्वेश्चन शायद आप लोग का आया है, कहाँ गया यार क्वेश्चन, हाँ देखो फोर क्यू और टू क्यू के लिए आया है, इसलिए मेरा आंसर नहीं आ रहा था, तो मैंने फोर क्यू और क्यू के लिए बना दिया। आप लोग फोर क्यू और टू क्यू के लिए खुद से बनाओ, सेम यही कॉन्सेप्ट यूज़ करो। मैंने यहाँ पे ऐसा पिक्चर भी दे रखा है, बनाओगे ऑटोमेटिक आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 113 जो कि दूसरे पेज में मेरा है, तो उस पर हम लोग आएंगे। पहले आप लोग इतना कीजिए, उसके बाद पार्ट टू में हम लोग आगे के क्वेश्चंस को देखेंगे।